जेहिंद, पिछले एक हवते से भारत की ब्रमहोस मिसाइल पाकिस्तान में जाके हीट कर गई, और लोग का कहना है, वो जान बुछ की या नहीं की, ये मैटर ही नहीं है, मैटर ये है कि हीट किया क्यों, इसको समझते हैं लोग, देखिए, पाकिस्तान में हमारे यहां से ब्रम लेकिन अंडर कस्टंक्शन था उड़ गया घरे दुआर यहां पर वहां के लोग डर गया कि आखिर यह हुआ क्या है तो उसके बाद वहां पर जो इंटर सर्विस पब्लीक रिलेशन ऑफिसर होते हैं इस प्यार कहीं पर भी देखेगा तो एक प्यार ऑफिसर होता है प्यार पब्लीक रिलेशन यहीं लोग सारे लोग पब्लीक से कॉंटेक्ट करते हैं जैसे मीडिया वाले को पास भी पूरी की पूरी प्यार टीम होती है अग किसी मीडिया वाले को मान के हमारा इंटर्विव लेना है खानसर का इंटर विए तो उन लोग को क्या बता हूँ वह बताता है क्या हो रहा है तो इन्हों ने का हमारी टेरिट्री में फ़राः इडेंटिफाई कूई ऑब्जेक्ट हुझ गुज गया चार मिनट अपर और बिया आया, गिर गिया, किसी की जानमाल की छती नहीं हुई है, हमने उसे पूरी रडार में ट्रैक किया, आके वो यहाँ पर गिर गिर गिया, यह इन लोग का इस्टेटमेंट था, एक्चुलिल में कि हुआ क्या था, कि भारत से मिसाईल लॉंच किया गिया था, लेकिन ये दोनों देशों में बिबाद न हो जाए, इसलिए भारत सरकार के पहले से एक समझ होता है, 1999 का, 21 फरवरी 1999 में अटलवियर इवाचपई और नवास शरीप के बीच में एक लाहर एग्रिमेंट साइन हुआ, अटलाहर डिक्लिरेशन, इसमें कहा गया था, कि अगर दोनों सेनाओ की अगर कभी भी गलती से कोई मिसाइल या हमला हो जाता है, तो वो लोग होट लाइन पे बात करके इसका कन्फरमेशन करतेंगे कि जान बूच की किया गया या गलती से हुआ है, इसकी आउगत करा दिया जागा, तो उसके लिए भारत की ओर से होट लाइन पे बात करके बता पार कर लिया, 175 को, उसमें ये सब कोई रिंग टोंग नहीं होता है, वो फिक्स होता है, करना कहा है, होट लाइन होते हैं, उसमें चार पांस नमबर ही, मतलब लिमिटेड नमबर होते हैं, वही पोन करना हो, एक बार फोन करेंगे, तो पठाक से वहाँ लग जाएगा, तो ह हमें से इमर्जेंसी में होता है, अगर हम कहीं किसी पर फोन पर बात कर रहे हैं, और कोई नॉर्मल आदमी हमको कॉल करेगा, तो उसको वेटिंग बता देगा, लेकिन अगर होट लाइन से कॉल करेगा, तो जिससे हम बात कर रहे हो, तो उसका फोन वा कॉट जाएगा, और डारेक्ट आ जाएगा मेरे पास आदेश, तो यह hotline दो देशों के बीच में होता है, मुख मंत्री जब call करते हैं, तो hotline से कर सकते हैं, प्रधान मंत्री वगरा, तो hotline से भारत सरकार ने उन्हें बता दिया, कि ऐसा ऐसा हुआ है, व्रुवात में यह मामला दब गिया था, ल से कहेंगे, इस्लामीक और्गनाईजेशन के देशों से कहेंगे, इन लोग का करना है कि यूएन उ तक में यह मामला उठे गा, कि आखिर यह missile आया क्यों, यह गधा पाकिस्तान उसी चाल में फस गया, जिसमें हम इसे फसाना चाहते थे, हम यह चाहते थे कि पाकिस्तान इस तो यहां से लगबग वहर्याना पंजाब के बॉडर से दो मिनट तक इंडिया में रहती है, फिर यह कर्व करके पाकिस्तान में जाती है, चार मिनट तक यह पाकिस्तान में फ्लाई करती है, अब यह बताईए, जो मिसाइल ऑपरेटर इसे चार मिनट तक फ्लाई कर रहा है, तो भारत में जो missile operator उसे भी पता है कि वो इंडिया का बॉडर छोड़ दिया और पाकिस्तान में जा चुगा है, तो पहला बात कि जब वो चार मिनट तक दुस्मन की territory में घुसा कैसे, ये इंडिया वाले को तो पहले से पता था, ये को और गलती क्या थी, self-destroying system होता है, जब कभी मिसाइल अपने रास्ते से भटकता है, तो उसे मिसाइल के अंदर automatic detonator लगा होता है, जो मिसाइल को रास्ते में ही blast कर देता है, जिससे कोई नुक्सान नहीं होता है, तो किसी भी मिसाइल को मारने से पहले, उस मिसाइल का एक operator room होता है, उस operator room से उस मिसाइल को fire किया जाता है, फायर करने के बाद वो operator इस मिसाइल को radar पर देखता है, अगर रास्ता भटकता है तो self fire कर देता है, इस missile को self fire नहीं किया गया, बलकि operator चुप चाप देख रहा था, मजा मार रहा था कि घुज गया है पाकिस्तान में, पाकिस्तान में चला गया है 124 किलो मीटर तक, तो एक ये दूसरा proof और भी कई सारे proof हैं, तो समझे कैसे, ये नक्सा पाकिस्तान ने जारी क पहले अपने से अगर miss fire होगा तो सीधे जाएगा, अपने से miss fire होगा सो सीधे, ये turn नहीं मार सकता है अपने से, malfunction के वएसे, गड़बड़ी के वएसे, 90 degree का curve नहीं मार सकता है, जब तक उसको path find नहीं किया गया होगा, पहले से नहीं बताए गया हो, तो पहला 90 degree turn अपने से बारूद यानि वारहेड भरा जाता है, पहले उसमें वारहेड भरा जाता है, तो इसमें वारहेड भर दिया जाता है, तब उस मिसाइल में फीड किया जाता है, इस मिसाइल को जाना का है, तो इस मिसाइल में जाना कहां ये फीड कर दिया गया था, और वारहेड नहीं फीड क बस हमें मिसाइल घुसा के बवाल करना था, भयंकर बवाल नहीं कराना था, एक और देखीगा, इस मिसाइल को अगर देखेंगे तो 104 किलो मेटर से ज़ादे ये भारत में रही है, 124 किलो मेटर गई है, उसके बाद भी ये एक्ष्ट्रा गई है, यानि इस मिसाइल की रेंज प्राम जाद भी जो थी, वो 190 किलो मेटर है, लेकिन शुराई ब्रोमोस मिसाइल भाद 320 किलो मेटर कैसे चल गया, लगग ये 30 से 40 किलो मेटर एक्स्ट्रा चलाए, पाकिस्टान का इनकसाई दिखा रही है कि 38 किलो मेटर एक्स्ट्रा चल गया, रेंज से 33 के से, कोई भी ची इसको अगला देखिए और भी ये खुद पाकिस्तान कर रहा है उसको समझाते हैं ये उनके ISPR है इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन ISPR समझ में आ गया ISPR समझो समझो तुरह नहीं पता है यहां पर पहला इनका कहना है कि हम उस पर नजर बनाए हुए थे देखिए इन निकम्म को इसके देश में 124 किलोमीटर कोई मिसाइल घुज गई इसको ये लोग अपने रडार में बस नजर बनाए हुए थे ये खुद का रहा है कि हमने बस उसको ट्रैक किया उसको 124 किलोमीटर क्योंकि उस मिसाइल की रफ्तार इतनी जादे थी तीन में की थी यह हम उसे मार के नहीं गिरा है जबकि जब भी कोई एर फोर्स में कोई दूसरी देश का जहाज या कुछ भी होस्टाइल सेचुएशन में कोई चीज इंट्री करता है तो इस टेंडर आप प्रोसीजर एस ओपी जो कहता है कि सबसे पहले उसको मार के गिराओ इन लोग ने मारा नहीं हुआ उसका पर 124 किलो मीटर जब गुछा है तो कई बड़े सहरों के ऊपर से क्रॉस करके गुज राय और इनके राम हून और बेसरम लोग कह रहें कि हम उसे track कर रहे थे, करती रोड track यहां से इतना degree curve मार के तुम्हारे आके गिर गिर गिया, पाकिस्तान इसे मार के गिरा भी नहीं सकता क्योंकि ब्रम्होस 3 मेक से चलती है इसके पाकिस्तान के पास Chinese radar है इन Chinese radar की help से इसके पास दो तरह के missiles जंबता है एक HQ-7 है ये 30 से 40 किलो मीटर की दूर की मिसाईलों को मारता है एक HQ-9 है ये लगवग 1500 किलो मीटर मार सकता है ये दोनों चाइना का है ये सब को पते नहीं चला कहां चल गया यहाँ पर इन सब किसी काम का नहीं है अब इससे चाइना भी गुसिया आया है भारत का ब्रमोस गुस गिया है वहाँ पर अब ये गुसिया आया है पाकिस्तान के उपर तो पाकिस्तान इसको कह रहा है तोरा मिसाईल फायर ने हुआ तो हम क्या करें अब फिलिपीन ने ओर दे दिया था ब्रमोस को अब भी अतनाम भी कह रहा है हमको भी चाहिए इंडोनेसिया का रहा हमको भी चाहिए, ताइवान का रहा हमको भी चाहिए, अब ब्रम्हों से एकदम जबर्जस्त हैं आपर, अभी भी किसी को डाउट होता है कि भारत से यह मिसाइल गलती से छूट गई है, अभी भी मन में डाउट है तो दिमाग लगई है, हम आपको मिसा का साथ दें, ही रूस का साथ दें, इसके लिए सबसे अच्छा रास्ता क्या हो जी होता है, समझिये, मन के चलिए हमारे दो बहुत करीबी आदमी हैं, उन दूनों का बियाह पड़ गया, उकर आए कि हमरे बियाह में आना, उकर आए हमरे बियाह में जाएगा, तो भाई हम कोई दिन हम अपनों बियाह कर लेते हैं, बाले बाते खतम हो जाएगा, भाई हम अपने बियाह में बीजी थे, इसी वज़ा से तबसे अच्छा तरीका है, ना हम रूस के फेबर में जाएगे, और ना ही हम अमेरिका के फेबर में जाएगे, तबसे अच्छा तरीका है, सब्सक्राइब करेंगे तो कोई ना कोई देश इस तरह से आपको कहेगा कि भारत को कही ना कई हमला कर देना चाहिए ताकि हम लोगों को इस इंटरनेशनल प्रेशर से बच जाए आज पूरी दुनिया नहीं करिये कि आप हमें जनेंस्की का साथ दीजिए नाटो का साथ दीजिए कुछ नहीं कर रहा है अब हम लोग यूक्रेन माय उदने से हट गया है क्योंकि पाकिस्तानी से इंटरनेशनल आइजेशन कर रहा है और हम लोग बच गये आप परसेंट इधर उदर करिये दिये हैं वहाँ पर रेलवे वाले में और एयर फोर्स की वेकेंसी अभी रिजल्ट अभी तक रोक के रखें भाईया यह एयर फोर्स वाले हैं इन लोग को पढ़ा-पढ़ा हम लोग बैठा हुए है भेजिए उड़ाय सब जहाज मारे सब यहा देंगे दूर बैल कहीं का रिवर्स इंजिनिंग करेगा जब भारत ने इतना strategy बना के मारा था तो देखिए रिवर्स इंजिनिंग में जहाज का में चीज क्या होता है उसका इंजन पूरा इंजन तबाह हो गया है इंजन पूरी तरह तबाह हो गया जो सीकर होता है जो अपने से destroy नहीं हुई है, जान बुच के इसे जोड़ा गया, तो पाकिस्तान कर रहा है, यह किस धातू का बना है, यह हम पता कर लेंगे, रे ससुरा लोल, अगर तुम यह पता कर लेगा किस धातू का है, तो तुम अभी तक बना चुका रहा था कि किस धातू का है, धातू प तुह आचल है ब्रमोस में कुछ नहीं मिलने वहला है, लेकिन हाह फावाल कहेगा हमने ब्रमोस का कॉपि बना लिया अमरीका के टॉम हॉक का हमने कामपी किया था हमने कॉपि बना लिया, ऐसा कुछ कॉपी नहीं बना पाएंगे, क्योंकि बहुत ही tough engineering होती है इसके अंदर, आपका आगे का जो ramjet engine है, ये बरबाद हो चुका है, fuel system बरबाद हो चुका है, propulsion system बरबाद हो चुका है, navigation system बरबाद हो चुका है, खली खोपडिया मिलेगा, तो ये बना लेग जिसका नाम कलामदूइप है, उडिशा का इसे करते थे, फिर नया करनाटक के चीत दूर्ग में परिछण करते थे, चार जगा हम लोग का परिछण केंद था, अभी नया नया पाँचवा परिछण केंद खुल गया पाकिस्तान, अब हम लोग हमेशा कभी कभी इदर ब्रम्होस 2 आ रहा है, जो 800 किलो मीटर मारेगा, यानि पाकिस्तान में बईथे-बईथे, पाकिस्तान हेल के, अफगानिस्तान हेल काजाकिस्तान चल जाएगा वहाँ परिदू अब इसी से नहीं लड़ पाए तो यह दादा आ रहा है, दूसरा ब्रम्होस NG आ रहा है, बह इतना आसान है तो हम लोग राफेल खरीद के लाहें नहीं बन जाएगा तुम्होरा रिफर्ज इंजिनिंग इतना तगड़ा है तो अमेरीका से तुम एफ 16 जहाज खरीदे हो तुम उसको 20 साल से उड़ा रहे हो अब बैल आज तक तक तुम अपने जहाज से जे 17 का एक तो इंजन नहीं बना पाए कोंची रिवर्स इंजिनिंग करते हो मन वैज्ञानिक दबाव बनाओगे कि हमरे पास ब्रह्मोस का कुछ नहीं है यह बस मेक अप करेगा चौथे साधी की तयारी करेगा यह आंटी जी खारी चाचा है कोई बात नहीं हम क्या करेंग भारत ने जान बुच के मारा था यहां पर ब्रहमोस इसी बहाने ब्रहमोस का सक्सेस भी हो गया डिमांड भी बढ़ गया और आप लोग का जो बैच था एकनोमिक्स लगभग इसमें एडमिशन प्लोज हो चुके होंगे एकनोमिक्स में क्योंकि सर्वर में जगा नहीं है ल पूरा फाउंडेशन से एकदम लो फीर रखा गया है वैसे बच्चों के लिए जो हाई फीर नहीं दे सकते हैं अभी वो दस दिन क्लास ऐसे करके देख सकते हैं उसको एकदम नॉमीनल है जो मतलब हमारा तो पूरा उद्दे सीही राता है कि गरीब से गरीब तक को सिक्षा दी जा सके आई होप आप पूरा इंसिदेंस को समझे होंगे जिन बच्चों को एडमिशन लेना होगा वो ले लेंगे मिलेंगे नेक्स क्लास में जैहिन